हेलो दोस्तों, एसजेवीएन के बारे में डिटेल में हम बिजनेस एनालिसिस इस वीडियो में करने वाले हैं। क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आ चुके हैं, लेटेस्ट में बिजनेस के बारे में क्या समझना है सब कुछ डिस्कस करेंगे। देखिए, सबसे पहले एसजेवीएन के बारे में हम जानते हैं कि ये एक पावर या जो इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने वाली कंपनी है और ये है उनका पोर्टफोलियो। देखिए, फाइनेंशियल ईयर 23 मतलब जो मार्च एंड तक उनका कितना पोर्टफोलियो था, ये मेगावाट में डेटा है, मैं गीगावाट में कन्वर्ट करता हूं, ये है 2 गीगावाट के आसपास, ठीक है। और इंटरेस्टिंग चीज, लास्ट 4-5 साल में ये बहुत ज्यादा इंक्रीज भी नहीं हुआ है। आप मार्च 2017 में देखिए कितना था, 1.96 गीगावाट था, तो बहुत इंक्रीज नहीं हुआ है, ठीक है। ये मार्च 2023 लेटेस्ट डेटा है। अब चीज चेंज हो रही है। फाइनेंशियल ईयर 2026 मतलब आप ऐसा सोचिए कि मार्च 2026 मतलब almost two and half three years में वो अपना पोर्टफोलियो को 9.5 गीगावाट तक ले जाने के प्लान में है। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 28 मतलब मार्च 2028 तक वो 15 गीगावाट ले जाने की वो प्लान में है। मतलब लास्ट 5-6 साल में जहां पर हम देख रहे थे कि एक तरीके से बिल्कुल कांस्टेंट उनका पावर जनरेशन कैपेसिटी था, लेकिन अभी हमको एक बड़े जंप देखने को मिल रहा है। 15 गीगावाट तो मतलब सोच लीजिए कंपनी का अभी जितना पोर्टफोलियो है उसका 6-7 टाइम्स ज्यादा उनका पोर्टफोलियो वो अपना बढ़ाने के प्लान में है। और सबसे बड़ा तो देखिए, चूंकि रिन्यूएबल एनर्जी का इंडिया का खुद का 500 गीगावाट का टारगेट है और अभी बहुत ही कम, कुछ 125 गीगावाट के आसपास है, तो रिन्यूएबल एनर्जी में वो खुद 25 गीगावाट का अपना वो प्लान रख रहे हैं। तो एम्बिशन उनके बहुत बड़े हैं और एग्रेसिवली वो काम कर रहे हैं अपना जो भी कैपेसिटी है या जो भी उनके प्रोजेक्ट्स हैं ज्यादा से ज्यादा बढ़ाने में। तो ये एक बहुत ही की इंपॉर्टेंट चीज होने वाली है ग्रोथ को लेकर। अब देखिए, पावर प्रोजेक्ट है तो यहां पर चूंकि ग्रोथ के प्लान है तो फिर डेट भी रहेगा, इसीलिए जो कुछ सालों में आप देख सकते हैं कि बहुत ज्यादा खर्चे नहीं कर रहे थे, जिसे केपेक्स कहा जाता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर कहा जाता है। अब वही कैपिटल एक्सपेंडिचर हर साल 11,000 करोड़, 13,000 करोड़ उस हिसाब से होंगे। फिर फ्यूचर में और ज्यादा केपेक्स यहां पर होने वाला है, तो केपेक्स होगा तो क्या क्या करेंगे, डेट फंडिंग करेंगे, मतलब लोन बाहर से लेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज रहेगी फ्यूचर के टाइम में उनका क्रेडिट रेटिंग को देखना। तो ये एसजेवीएन है जो हम देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, इनका अभी बिल्कुल लेटेस्ट क्रेडिट रेटिंग जो मैं अभी देख पा रहा हूं ये सितंबर के महीने में ही आया हुआ है और उनको डबल ए प्लस का रेटिंग मिला हुआ है और स्टेबल आउटलुक मिला हुआ है। सिंपल एनालिसिस में कि ये जो बेस्ट है, बेस्ट मतलब ट्रिपल ए होता है, बेस्ट नहीं, बेस्ट से एक नॉच नीचे है, ठीक है। बट अगेन ये इंक्रीज होता रहे तो अच्छी बात है और डिक्रीज होता है वो तो थोड़ा सा अच्छा नहीं है। अब चिंता कब हो सकती है, जैसे डबल ए प्लस है, अगर थोड़ा खराब हुआ रेटिंग तो फिर, अ, डबल ए भी जा सकता है, फिर डबल ए के बाद ए में, फिर ट्रिपल बी ऐसे करके जा सकता है। तो जनरली ट्रिपल बी, बी या डबल बी या फिर सी डी हो जाए तो फिर थोड़ा सा कॉशियस या वॉचफुल रहने की बात है। बाकी डबल ए प्लस एक स्ट्रॉन्ग रेटिंग जो है कंपनी के बारे में हम देख सकते हैं दोस्तों। कंसिस्टेंटली उनका डिविडेंड पेमेंट भी है, आप देख सकते हैं कि लेट्स से हंड्रेड रुपीज कमा रहे हैं तो देखिए पे आउट रेशियो उनका किस तरीके से, जैसे लास्ट फाइनेंशियल ईयर में 49% था और हम एक रेंज भी देख पा रहे हैं 49% से 60 62% के बीच में लास्ट कुछ साल में पे आउट रेशियो है। मतलब कंपनी लेट्स से हंड्रेड रुपीज कमा रही है तो 50 या 60 रुपीज एज डिविडेंड वो पे कर रही है। तो ये जो डिविडेंड है वो कैसा है, वन रुपीज फिफ्टीन पैसा का उन्होंने डिविडेंड दिया था। ये लास्ट financial ईयर का मैं हिस्ट्री बता रहा हूँ, अब हमको नहीं पता है कि इस साल इस financial ईयर भी ऐसा होगा कि नहीं। तो फरवरी 2023 एक डिविडेंड आया था और फिर जो फाइनल डिविडेंड है, रिजल्ट तो एक्चुअली अप्रैल मई में ही आ जाते हैं, लेकिन डिविडेंड आते आते थोड़ा लेट हो गया है। तो पॉइंट सिक्सटी टू मतलब total one rupees seventy seven पैसा का उन्होंने डिविडेंड उन्होंने पे किया है। तो ये देखिए वन रुपीज सेवेंटी सेवन पैसा का डिविडेंड यहाँ पर हम प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में भी देख लेते हैं। ये देखिए मार्च 2023 उन्होंने कमाई कितना किया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर 1359 करोड़ का कमाई किया हुआ है और उनका कमाई क्या है, अर्निंग पर शेयर लगभग 3.46, मतलब ऑलमोस्ट अपना जो उन्होंने कमाई किया है, ठीक है, उसका हाफ उन्होंने डिविडेंड पे किया है। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट क्या रहेगा कि उनका इनकम जो है वो बढ़ता रहे, तो एटलीस्ट जो डिविडेंड है तब बढ़ने का एक्सपेक्टेशन रखा जा सकता है। Next data, debt to equity. अब जैसे हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ सालों में बहुत ज्यादा एक्टिविटी नहीं था तो डेट भी बिल्कुल कंट्रोल में था, लेकिन अब अचानक से डेट भी बढ़ गया है और हमने थोड़ा डिस्कस भी किया है कि डेट को ध्यान में रखना है, रेटिंग्स को भी ध्यान में रखना है दोस्तों। अब क्वार्टर टू के रिजल्ट देखिए, रेवेन्यू 880 करोड़ थे लास्ट ईयर जुलाई टू सितंबर, और इस बार थोड़ा सा कम हुआ है 870 करोड़, थोड़ा सा कम हुआ है। लास्ट ईयर प्रॉफिट कितना था 451 करोड़, और इस बार जुलाई टू सितंबर 2023 441 करोड़। तो थोड़ा सा लास्ट ईयर के कंपैरिजन में माइनर आप मान सकते हैं कि जो रेवेन्यू है और प्रॉफिट है वो थोड़ा सा कम हुआ है। तो फ्यूचर में बड़ा एक्सपेक्टेशंस है, लेकिन फिलहाल जो रेवेन्यू आया है बहुत ही अ, मजबूत नहीं आया है, या कहेंगे कि पिछले साल के बराबर ही रेवेन्यू आया है। तो हमने और थोड़ा एनालिसिस में एक स्टेप हम और आगे गए। SJVN की तरफ से लेटेस्ट यहाँ पर अर्निंग कॉन्फ्रेंस कॉल बहुत रिसेंट में हुआ था, जहाँ पर मैनेजमेंट ने क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें कही थी वो सब हम आपको यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो देखिए ये चैट जीपीटी में हमने रेटिंग भी यहाँ पर की है कि कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको पहले रखा जाए। तो हाइड्रो प्रोजेक्ट में रेवेन्यू में थोड़ा इंपैक्ट हुआ है इस बार, चूंकि हमने देखा ना रेवेन्यू कम हुआ है क्योंकि इस बार आपने देखा होगा कि जो हिमाचल है फिर नॉर्थ इंडिया में बहुत जगह में बाढ़ आई थी यहाँ पर, तो उसके कारण से थोड़ा बिजनेस में इंपैक्ट हुआ है। फिर रिन्यूएबल एनर्जी इंप्लीमेंटेशन एजेंसी वो बने हैं और साथ साथ में दूसरी कंपनी जैसे एनएचपीसी, एनटीपीसी वो लोग भी बने हैं। तो यहाँ से फ्यूचर में थोड़ा सा इनकम उनको आ सकता है क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से एक इंपॉर्टेंट नोडल एजेंसी वो बने हुए हैं। कैपेसिटी एक्सपेंशन जो हमने डिस्कस किया है कि पिछले अगले कुछ सालों में बहुत ज़्यादा कैपेसिटी एक्सपेंशन के उनके प्लान है। फिर प्रॉफिट एंड रेवेन्यू थोड़ा सा यहाँ पर कम हुआ है क्योंकि जनरेशन ही उन्होंने कम किया है, और जनरेशन कम क्यों हुआ है क्योंकि जो बाढ़ आई थी उसके कारण पर। फिर राउंड द क्लॉक जो प्रोजेक्ट्स हैं उस पर उन्होंने काम करना शुरू किया है। नेटवर्थ और बुक वैल्यू जो है कंपनी का इंक्रीज हुआ है। पेमेंट मैकेनिज्म उनका अभी वो मजबूत कर रहे हैं। नेक्स्ट है प्लांट अवेलेबिलिटी फैक्टर, अगेन थोड़ा सा क्वार्टर टू में इंपैक्ट हुआ है। डिविडेंड पर उन्होंने कुछ कहा नहीं है दोस्तों। बिजनेस के बारे में कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट्स, तो देखिए SJVN को सबसे बड़ा एक तो एडवांटेज है कि उनका जो रिटर्न ऑन इक्विटी है लगभग 16.5% के आसपास में है, और गवर्नमेंट की तरफ से भी उनको सपोर्ट है, तो जिसकी वजह से जो उनकी क्रेडिट वर्दीनेस है वो बेटर हो जाती है। तो फ्यूचर में अगर लोन्स बढ़ते हैं तो गवर्नमेंट सपोर्ट भी उनको है। नेगेटिव क्या हो सकता है, अगेन डेट अगर बढ़ता रहे और यहाँ पर अगर उनका जो पेमेंट करने की कैपेसिटी में स्ट्रेस आता है तो थोड़ा सा चेक करना पड़ेगा। और रिन्यूएबल बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, कहीं पर कुछ भी रीजन के कारण से कुछ भी नेगेटिव इवेंट हो जाती है तो थोड़ा नेगेटिव हो सकता है। फिर एग्जीक्यूशन रिस्क या फिर प्रोजेक्ट डिले, कोई नहीं चाहेगा कि प्रोजेक्ट डिले हो। अगर डिले होता है तो क्या होगा कि बिजनेस में इंपैक्ट पड़ सकता है, प्रॉफिट्स में इंपैक्ट पड़ सकता है।
मुझे उम्मीद है इस एनालिसिस से आपको मदद मिली होगी, बिजनेस के बारे में समझने को आपको आसानी हुई होगी। हम लास्ट में एक बार वैल्यूएशन चेक कर लेते हैं। बुक वैल्यू लगभग 36 के पास में है। यहाँ प्राइस टू बुक आप देखेंगे 2.29 का है, जो कि उनका हिस्टोरिकल प्राइस टू बुक देखिए हिस्टोरिकली उनको, मैं टेन ईयर का डेटा ले लेता हूँ, हिस्टोरिकली उनको प्राइस टू बुक कितना वन का मिला हुआ है। पहले देखिए 1.1 मिलता था, लेकिन 2018, 19, 20 में उनका बिल्कुल डी रेटिंग हुआ था। अभी फिर से हाई रेटिंग उनको मिलना शुरू हुआ है। तो इसके बहुत कारण भी हो सकते हैं, जैसे जो है फ्यूचर में उनका बहुत ज़्यादा ग्रोथ का एक्सपेक्टेशन है, ये भी हो सकता है। तो इस नंबर को आपको कैसे देखना है वो भी इंपॉर्टेंट है। पहला आप ऐसा भी सोच सकते हैं कि फ्यूचर में बहुत ग्रोथ हो सकता है, इसीलिए ये बुक वैल्यू जस्टिफाई करता है। बट अगेन मैं काउंटर व्यू भी ये भी प्रोवाइड करता हूँ कि फ्यूचर तो किसी ने देखा नहीं है, पास्ट में उनको वन, वन पॉइंट टू के आसपास ही बुक वैल्यू मिला हुआ है, तो वही बुक वैल्यू एक्चुअली उनको मिलना चाहिए। आपका क्या व्यू है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको अंडरस्टैंडिंग हुई होगी बिजनेस को लेकर। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।